नाइस मीट आइम चुलबुल पांडे अरे सालों तुम भरीवी चिलबोतल लाते तो हम तुमें माफ भी कर देते दोस्तों आप सभी का स्वागत करने के लिए आ रहे हैं चुलबुल पांडे जिनका दबंग गई अंदाज पिछले 10 सालों से दर्शकों के बीच में सूपर हिट रहा है चुलबुल पांडे की स्टोरी क्या है क्या कोई ये जानता है यही स्टोरी लेकर चुलबुल पांडे दबंग 3 पे आ रहे हैं जहां पर चुर्बुल पांडे की पुलीस बनने तक का सफर हमें दिखाया जाएगा भू माफिया पर ये फिल्म अधरित होगी और दबंग पांडे यानि कि चुर्बुल पांडे एक अलगी अंदाज में हमें नजर आने वाले हैं दोस्तों आपको बता दे इस वीडियो में बात करने वाले हैं दबंग 3 के फॉर्स डे बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में कि चुर्बुल पांडे कितना कलेक्शन अपने शुरुआती दिन में कर सकते हैं फिल्म शुकरवार को रिलीज हो रही है कोई भी हॉलिडे नहीं है दबंग 3 का क्रेज देखते हुए ऐसा लग रहा था कि फिल्म पहले दिन 40 करोड की ओपनिंग ले लेगी लेकिन अभी पुरे भारत में कई बड़े बड़े शहरों में कर्फ्यू लग रखा है ऐसे में सिनेमा घर और बॉलिवुड बिजनस काफी ज़्यादा एफेक्ट भी करने वाला है ऐसे में दबंग 3 का जो फॉर्स डे कलेक्शन रिपोर्ट सामने आ रहा है वो 29 से 30 करोड रुपए के बीच में है एडवांस बुकिंग को मद्दे नज़र रखते हुए कई शहरों में इसकी बुकिंग सुबह 8 बजे के शो से ही शुरू हो गई है लेकिन पहले दिन दिल्ली जैसे बड़े शहरों में शोस का काफी कम लग पाना इस बात का बड़ा संकेत है कि पहले दिन ये फिल्म जरूर थोड़ा जूल जूल जाएगी लेकिन आने वाले दिनों में रविवार हो या क्रिसमस वहाँ पर दबंग 3 ऐसी बाजी पलटने वाली है कि फिल्म 200 करोड के आकड़े को तो ध्यान में रखकर चल रही है पिछले कुछ समय से सलमान खान की फिल्मे बॉक्स आफिस पे उतना कलेक्शन नहीं कर रही जितना सलमान खान के नाम पर फिल्मे बिक्ती है रेस 3 170 करोड भारत 210 करोड रूपे की कमाई करके गई थी अलाकि दोनों ही फिल्मों का 300 करोड प्रेडिक्शन लगाया गया था ऐसा ही दबंग 3 का प्रेडिक्शन भी लगबग 300 करोड का है और भाईजान को देखना होगा कि वो कितने करोड का कलेक्शन अब करते हैं खैर जो ही पबलिक रिव्यू होगा वही माईने रखता है कि फिल्म कहां तक जानी है फिल्म 100 करोड 3-4 दिन में करेगी ये बात तैय है दोस्तों क्या आप दबंग 3 देखने का प्लान बना रहे हैं कमेंट बॉक्स से बताएं और सब्सक्राइब करें देखो देखो कर दोस्तों कापता है